Hello friends, welcome to SPT Shree physiotherapy treatment. आज हम लोग शोल्डर रिलेटेड थेराबैंड के एक्सरसाइज सीखेंगे। थेराबैंड एक रबर होता है, वो अलग अलग कलर में आता है। बेसिक कलर है उसका येलो, उसके हिसाब से हम आज शोल्डर रिलेटेड कुछ एक्सरसाइज सीखेंगे। वो फॉलो करते रहना और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना भूलना मत। चलो फिर स्टार्ट कर देते हैं। आइए देखो, थेराबैंड मैंने जैसे बोला था अलग अलग शेप कलर का आता है। पहले येलो आएगा, फिर बाद में ग्रीन आएगा, रेड आएगा, फिर बाद में ग्रीन, फिर बाद में ब्लैक। जैसे जैसे कलर बढ़ता जाएगा वैसे वैसे उसका स्ट्रेंथ ज़्यादा बढ़ता जाएगा। तो उस हिसाब से आप स्टार्ट करते वक्त पहले येलो ले लेना। पहले वाले एक्सरसाइज में करना क्या है, हमें जितना रिस्ट के नज़दीक बांध सकते हो उतना रिस्ट के नज़दीक बांधना है। आपको रिस्ट को बांध देना है और आपका जो डिस्टेंस है वो शोल्डर तक लेना है। शोल्डर तक लेके ये वाला जो आपने जो डिस्टेंस लिया वो पैर के नीचे लगाना है। पैर के नीचे लगा के रखना है और आपको खड़ा रहना है। जैसे ही आप खड़े रहते हो वैसे ही आपको मुट्ठी बना लेनी है। मुट्ठी बना के कोनी से हाथ सीधा रख के सामने की तरफ उठाना है और हाथ को जितना हो सकता है उतना बीच में ही रखना है, वो घुमाना नहीं नहीं। वन टू थ्री फोर फाइव छोड़ना है। ऐसे वन टू फाइव काउंट करना है, छोड़ना है, ऐसे फाइव रिपीटेशंस करना है। करो एक बार, एक दो तीन चार पाँच, छोड़ देना। इसमें दो तीन चीजें लोग गलतियां करते हैं, गर्दन को नीचे करते हैं, गर्दन को नीचे नहीं करना है। और आप जब भी सामने से शोल्डर को उठा रहे हो तो कोशिश करना पेट को या कमर को ऐसे पीछे लेके नहीं जाना है। और एक बार देखो वो कैसे कर रहे हैं। कोनी से हाथ सीधा रखो और जितना हो सकता है उतना सीधा ऊपर सामने उठाने की कोशिश करो। एक दो तीन चार पाँच, छोड़ देना। इसमें ही इसमें ही सेकेंड एक्सरसाइज है। आपको सिर्फ अभी पोजीशन चेंज करनी है। इसको सिर्फ कोनी को ऐसे बाहर की तरफ लेके जाना है और शोल्डर को ऐसे बाहर की तरफ उठाने की कोशिश करनी है। करो एक बार, एक दो तीन चार पाँच, छोड़ो, वापिस एक दो तीन चार पाँच, छोड़ो। इसमें और मैं गलतियां मैं क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि लोग गलतियां करते हैं। इसमें भी गलती क्या हो जाती है, ऐसे झुक जाता है, झुक के करते हैं तो उससे कुछ फर्क नहीं गिरेगा, आपकी मसल की स्ट्रेंथ नहीं बढ़ेगी और आपको रिजल्ट नहीं आएगा। तो कोशिश करना जितना हो सकता है उतना ये स्ट्रेट रहना चाहिए और आपको हाथ बाहर निकालना है। एक दो तीन चार पाँच, छोड़ देना है। थर्ड वाले एक्सरसाइज में करना क्या है, पैर से हमें अभी निकाल देना पड़ेगा ये चीज।
और हमें कोनी से मोड़ना है, कोनी से मोड़ना है और कोनी तक डिस्टेंस लेना है रबर का और दूसरे वाले अपोजिट हाथ में पकड़ लेना है। आप ये पकड़ के भी कर सकते हो, उसको रैप करके भी कर सकते हो, आपको जैसे ठीक लगे वैसे। यहाँ पे कोनी को पेट के नज़दीक रखना है। इसमें कुछ लोग पिलो भी देने बोलते हैं, आपके हिसाब से आपको जैसे कंफर्टेबल लग रहा है। पिलो दोगे तो और बेटर रिजल्ट मिलता है। तो जितना हो सकता है उतना एक्सिला मतलब बीच वाले पोर्शन में कंधा और पेट के बीच में हमें पिलो रखना है। पिलो रख के शोल्डर को बाहर की तरफ घुमाने की कोशिश करनी है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ देना है। छोड़ते टाइम फास्ट नहीं छोड़ना है आपको, जब भी छोड़ना है तब स्लोली छोड़ना है और एक्सरसाइज करते टाइम भी स्लोली करना है। करो एक बार, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ो और एक बार करो। इसमें लोग गलतियां क्या करते हैं, ऐसे हाथ उल्टा बना लेते हैं, कुछ लोग ऐसा बना लेते हैं, ऐसा बना लेते हैं। नहीं, ऐसे ही हाथ रखना है आपको, ऐसे हाथ रखे ही बाहर निकालना है। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ दो। नेक्स्ट वाले एक्सरसाइज में सेम हमें डिस्टेंस सेम ही लगेगा, डिस्टेंस को हमें चेंज नहीं करना है। सेम देखो वो कैसे ले रहे हैं मेजरमेंट, देखो कोनी के वहां तक मेजरमेंट लेना है, स्ट्रेच करके नहीं लेना है आपको, सिंपल वे जहां तक आ रहा है उतना उधर लेना है और ये साइड आपको बांध देना है। यहाँ पे मैं पकड़ने के लिए होल्ड कर ले के लिए हूँ। आपके घर पे आपके जो भी दीवार रहेगी, खिड़की खिड़की वगैरह रहेगा तो वहां पे भी आप लगा सकते हो। और कोनी को दबा के रखना है और अंदर की तरफ लेना है। लो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ दो। इसमें भी पिल्लो दे सकते हो, ऐसे कुछ नहीं है कि मैंने दूसरे वाले एक्सरसाइज में पिलो नहीं दिया है, ये वाले एक्सरसाइज में पिलो नहीं देना, ऐसा कुछ नहीं है। पिलो ले सकते हो, मैं विदाउट पिलो बता रहा था आपको। यहाँ पे आपको बांध के रखना है और अंदर लेना है। लो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ो। और एक बार, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छोड़ो। ऐसे वन टू फाइव काउंट करना है, छोड़ना है, फाइव टाइम्स करने हैं। ये चार एक्सरसाइज शोल्डर रिलेटेड ही है। शोल्डर को हम सामने से लेकर जा रहे हैं, बाहर लेके जा रहे हैं और अंदर और बाहर, ये चारों मूवमेंट्स आपको एक साथ करनी है। देखो ये थेराबैंड जब भी आप मार्केट से खरीदोगे तो अच्छी क्वालिटी का खरीदना। इसमें लैटेक्स वाला एक रहता है और लैटेक्स फ्री रहता है, दोनों थेराबैंड आप ले सकते हो, ऐसे कुछ नहीं है। लेकिन जब भी आप थेराबैंड मार्केट से लेके आओगे तो कोशिश करना आप धूप में ना रखे, नहीं तो थेराबैंड खराब हो जाता है। और उसके साथ में आपके घर में टैल्कम पाउडर कौन सा भी रहेगा, इसको लगा के रखो तो ज़्यादा दिन चलेगा। तो कोशिश करना दिन में दो बार एक्सरसाइज हो, और वीडियो को जितना हो सकता है उतना लाइक करो, शेयर करो चैनल को, और सब्सक्राइब भी करना भूलना मत। Thank you, thank you.